हेलो स्टूडेंट्स, आज हम GRAMMAR के इस टॉपिक में DIRECT INDIRECT का जो है कुछ जो बचे हुए हैं जो एक्सरसाइजेज हैं और जो रूल्स हैं उनको आज करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करें जो सेंटेंसेस लेट से स्टार्ट होते हैं, यानी कि जो रिपोर्टेड स्पीच जिसमें लेट का यूज़ किया जाता है उनको कैसे हम चेंज करेंगे। कल भी हमने इसके ऊपर हमने डिस्कस किया था, लेकिन आज कुछ और एक्सरसाइजेज करेंगे आज, ठीक है। तो आज इसे बिल्कुल क्लियर करेंगे आज इस टॉपिक को। तो जो लेट का यूज़ किया जाता है रिपोर्टेड स्पीच के अंदर वो डिफरेंट मीनिंग्स के साथ में किया जाता है, यानी कि according to the expression of let we change reported speech accordingly. तो जो फर्स्ट जो एक्सप्रेशन वो है कि लेट का यूज़ किया जाता है, हम किसी को अगर प्रपोजल कर रहे हैं या किसी को प्रपोज कर रहे हैं तो in that way will use let, यानी किसी को सजेशन देने के लिए। देखिए आप यहाँ पर मान लो कि ही सेड टू मी, उसने मुझसे कहा लेट्स गो होम, क्या आओ घर चलें। तो यहाँ पर हमें बिल्कुल पता चल रहा है कि यहाँ पर एक सजेशन दिया जा रहा है कि उसने मुझसे कहा कि आओ घर चलें, यानी कि सुझाव दिया जा रहा है। तो what we have to do, said to will change into suggested, ठीक है। और देखिए ही सजेस्टेड टू मी, इस तरीके से हमने सेड को, सेड टू को चेंज कर दिया सजेस्टेड में। ही सजेस्टेड टू मी दैट, यहाँ पर कोमा इन्वर्टेड कोमा को हटा करके दैट लगा दिया। फिर ये जो अस है, ये अगर यहाँ भी थर्ड पर्सन हो, यानी कि रिपोर्टिंग वर्ब का सब्जेक्ट भी थर्ड पर्सन हो और ऑब्जेक्ट भी थर्ड पर्सन हो, तो हम इसे बदलेंगे दे में। लेकिन यहाँ पर तो थर्ड पर्सन है, लेकिन यहाँ पर फर्स्ट पर्सन है, यानी कि थर्ड और थर्ड पर्सन का पेयर नहीं है, तो हम इसे बदलेंगे वी में। तो यहाँ पर वी आ गया, दैट वी, और लेट वाले वाक्य में हमें शुड लगाना है, वी शुड गो होम। इस तरीके से हम वाक्य को चेंज कर देंगे। Next one is let is used as to allow. किसी को अलाउ करने वाले कॉन्टेक्स्ट में भी हम लेट का यूज करते हैं। देखिए जैसे Ram said to Mohan let him do it, Ram ने मोहन से कहा कि उसे ऐसा करने दो। इसका मतलब क्या हुआ कि राम मोहन को ऑर्डर दे रहा है कि किसी थर्ड पर्सन को कुछ काम करने की परमिशन दी जाए, ठीक है। तो राम ने एक तरीके से मोहन को ऑर्डर किया, तो राम ऑर्डर्ड मोहन टू से जोड़ेंगे ऐसे वाक्य में, सिर्फ सजेस्टेड वाले वाक्य में दैट लगाना है, बाकी में हमें टू से जोड़ देंगे इस वाक्य को। Ram ordered Mohan to let him do that. एक तरीका तो ये है।
दूसरा है राम टोल्ड मोहन दैट, ये यहाँ पर हिम है, हिम का ही हो जाएगा, that he might be allowed to that, इस तरीके से हम वाक्य को चेंज कर सकते हैं। यानी राम ने मोहन को बताया कि उसे ऐसा करने की इजाज़त दी जा सकती है। तो इस तरीके से हम समझ सकते हैं कि किस तरीके से लेट का अलग-अलग ढंग से यूज़ होता है। अब सेंटेंसेस विद क्वेश्चन टैग्स, कुछ ऐसे सेंटेंसेस भी आते हैं रिपोर्टेड स्पीच में जिनमें क्वेश्चन टैग्स का यूज़ किया जाता है। क्वेश्चन टैग क्या होते हैं वो इसमें जानेंगे। जैसे मान लो हिंदी में हम बोल देते हैं कि तुम वहाँ जा रहे हो, तुम जा रहे हो क्या, तो तुम जा रहे हो हैं हाँ या ना, तो यस में हम बोलते हैं तो वो होता अपना क्वेश्चन टैग होते हैं। क्या तुम मेरी मदद करोगे, हाँ, तो जो लास्ट वाला जो वर्ड है दैट इज क्वेश्चन टैग। अब इंग्लिश में कैसे कहेंगे, जैसे do you know him, don't you, इस तरीके से हम वाक्य बनाते हैं। जैसे हमने किसी से पूछा, अगर वाक्य हमारा सिंपल है तो उसका जो क्वेश्चन टैग बनेगा वो नेगेटिव बनेगा। अगर हमारा सेंटेंस ऑलरेडी नेगेटिव है तो उसका जो बनेगा वो इंटरगेटिव बनेगा उसका। जैसे he knows me, he knows me, वह मुझे जानता है, तो इसका कैसे बनेगा, डजन ही, इसका बनेगा क्वेश्चन टैग डजन ही। इस तरीके से हम इसका वाक्य बना देंगे, क्वेश्चन टैग बनाएंगे। अगर हम मान लो किसी दूसरे के बारे में, जैसे क्वेश्चन टैग मैं आपको बता रहा हूँ यहाँ पर, ध्यान से देखिएगा। क्वेश्चन टैग की अगर बात करें हम,
इतना बड़ा है, अब इतना, फिर इतना बड़ा, इतना कितना बड़ा है।
she
मेरा चेला
she knows me, इसका क्वेश्चन टैग बनेगा इंटरगेटिव नेगेटिव में, she knows मी, तो इसका बनेगा डजंट she, ये इसका क्वेश्चन टैग बनेगा। ठीक है, इस तरीके से हम बनाएंगे। और नेगेटिव हो तो she does not know me, ये नेगेटिव है, इसका बनेगा डज she, does she. तो ये क्वेश्चन टैग्स हैं, इस तरीके से क्वेश्चन टैग बनाए जाते हैं। ठीक है, अब इसके बाद देखिए हम कैसे इसको चेंज करेंगे।
Mahesh said sir may I go home. Mahesh respectfully asked his sir if he might go home. तो ये इस तरीके से हम वाक्य हमने चेंज किया। अगर वाक्य के अंदर सर या मैडम आए यहाँ पर तो हम रेस्पेक्टफुली वर्ड का यूज़ करेंगे। आ, जो हमारी रिपोर्टिंग वर्ब है आस्क्ड वगैरह, उससे ठीक पहले इसका यूज़ करेंगे। Mahesh respectfully asked his sir if he might go home. तो इस तरीके से हम यूज कर सकते हैं। Sentences with yes और नो, यस और नो वाले वाक्य देखिए। डायरेक्ट सेंटेंस है, he said can you dance and I said no. तो he asked me if I could dance. If क्यों लगाया? क्योंकि ये हेल्पिंग वर्ब है। हेल्पिंग वर्ब है यहाँ पर can, could, may, might, all these are helping verbs. तो उनमें, इनमें हम INDIRECT SPEECH बनाते समय इफ का यूज करेंगे। He said किसमें बदल गया? आस्क्ड में, क्योंकि ये इंटरोगेटिव यहाँ पर साइन लगा हुआ है लास्ट में। तो he asked me if, if इसकी जगह कैन की वजह से इफ लगा है। इफ, अब you second person है, it will change according to object. तो ऑब्जेक्ट यहाँ पर क्या है? ऑब्जेक्ट यहाँ पर अंडरस्टूड है कि यहाँ पर मी मान लेते हैं हम। If I, तो you first person second person है, it will change according to object. तो यहाँ पर मी है तो उसका ऑब्जेक्ट सब्जेक्टिव फॉर्म क्या होगा? I. If I could dance and, ये एंड है तो ये एंड आ गया। I said no, तो आई फर्स्ट पर्सन है, it will change according to, first person according to subject. अब ये वाक्य जो सब्जेक्ट है इसमें, ये कौन से सब्जेक्ट की बात हो रही है यहाँ पर, यानी कि मुझसे पूछा जा रहा है, ठीक है, क्योंकि अब यहाँ पर आई यूज हो गया और एक ही व्यक्ति के बारे में बातें हैं ये सारी, तो यहाँ पर भी सब्जेक्ट I रहेगा। एंड I said किसे मतलब गया रिप्लाइड में that I could not. No का मतलब यहाँ पर अब जो वाक्य है कैन से स्टार्ट हुआ है, accordingly we use negative form of that particular helping verb that I couldn't. My mother said will you come home on time and I said yes. तो my mother asked me if I would come home on time and I replied that I would. अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर विल था, विल का वुड होता है past. Accordingly we have use the helping verb here. अब यहाँ पर उसने जो आंसर दिया वो पॉजिटिव आंसर था, इस वजह से यहाँ पर वुड हो गया। नेगेटिव होता तो यहाँ पर वुडंट हो जाता, ठीक है। इस तरीके से हम वाक्य बनाते हैं।
यस और नो, यहाँ पर एक बात ध्यान देने योग्य है कि यस और नो हाइड से complete sentence, therefore change yes और no into a short answer. इसलिए हम पूरा सेंटेंस नहीं लिखते हैं क्योंकि यस और नो जो है ये पॉजिटिव या नेगेटिव रेस्पॉन्स को शो करते हैं। Accordingly we use the negative और positive form of that particular helping verb instead of writing down the complete sentence. तो हम कंप्लीट सेंटेंस नहीं लिखते हैं। She said to me, you did not break the window, did you? The direct sentence is that, uh, she said to me, you did not break the window, did you? And in that speech will be, she asked me if I had broken the window. You can also use whether. That speech, he said to Geeta, you are going to the station, aren't you? And, uh, देखिए यहाँ पर गीता ने ही ने यानी थर्ड पर्सन ने गीता से कहा, you are going to the station, aren't you? So ये आंट यू है, ये क्वेश्चन टैग है लास्ट में। Okay, Thus, if the sentence is positive, then the response will be interrogative and interrogative negative. Uh, question tag will be interrogative negative, and if the sentence is negative, then the question tag will be interrogative. Okay, तो यहाँ पर समझ में आ गया होगा कि हम क्वेश्चन टैग कैसे बनाते हैं। In that speech, he asked Geeta if she was going to the station. Okay, तो यहाँ पर कहने का मतलब क्या है कि उसने सिर्फ सवाल ही पूछा था। जैसे यहाँ पर हम समझ पा रहे हैं कि दिख तो ये बिल्कुल लास्ट में देखें इंटरगेटिव है, तो इस वजह से यहाँ पर हमें इफ लगाना पड़ेगा। तो उसने गीता से पूछा या क्या पूछा कि क्या वह स्टेशन जा रही थी। तो इस तरीके से हमें इस वाक्य को समझ करके अकॉर्डिंगली we use if या वेदर, इन दोनों में से कोई भी एक लगा सकते हैं। तो सेंटेंसेस विद have to और हैड टू, तो कैसे चेंज करते हैं देखिए। DIRECT SPEECH है, Hari said I have to work a lot, Hari said that he had to work a lot. तो have to इसमें बदल गया हैड में, हैड टू बदल गया, और हैज टू भी हैड टू में ही चेंज होता है। Hari said I had to work a lot, Hari said that he had to work a lot. Sentence is with sir, madam, your honour etcetera. तो इस तरीके से सर या मैडम वगैरह वाक्य में आ जाते हैं, तो उनमें हम क्या करते हैं, रेस्पेक्टफुली वर्ड का हम यूज़ करते हैं। किसका यूज़ करते हैं, रेस्पेक्टफुली का यूज़ करते हैं। कैसे यूज़ करते हैं मैं आपको बता रहा हूँ, देखिए। हम्म, देखिए कैसे यूज करेंगे।
एक साइड सुनाओ बाबू, एक साइड सुनाओ। एक साइड सुनाओ।
That Mahesh said, sir may I go home? In that speech Mahesh respectfully asked his sir if he might go home. कुछ और एक्सरसाइजेज करते हैं अभी, देखिए। Raju said to his teacher, comma inverted comma starts,
कौन सी?
may I go home. तो इस तरीके से वाक्य हो गया। तो राजू अब सेड टू से सेड टू किसमें बदलेगा, आस्क्ड बदलेगा, क्योंकि ये इंटरोगेटिव सेंटेंस है। <clears throat> तो उससे पहले हम रेस्पेक्टफुली वर्ड यूज करेंगे, because यहाँ पर जो है मे आई गो होम, यहाँ पर एक वर्ड और लगाना पड़ेगा सर, सर लास्ट में सर। तो अकॉर्डिंगली हमें सेंटेंस को बनाना है। देखिए Raju uh respectfully, R E S P E C T, respectfully asked his teacher. अब यहाँ पर ये क्या है, यहाँ पर अपने ये sentence starts with the, uh, reported speech has started with may, तो यहाँ पर हम यूज करेंगे इफ। इफ ही, ही क्यों लगाया, क्योंकि फर्स्ट पर्सन है। It will change according to Raju, तो यहाँ पर ही, ही लगा दिया। ही, इफ ही माइट, माइट कैसे हो गया, मे का माइट हो गया, if he might go home. तो इस तरीके से हम यूज करते हैं। <coughs> जैसे, अ, the accused, A double C U S E D, accused said to the judge, judge, your honor, your honor, I am innocent, I am innocent. ये सेंटेंस हो गया अपना। तो the accused respectfully, R E S P E C T, respectfully, respectfully, uh, told
फाड़ लिया।
Respectfully told the जज, J U D G जज, that he was innocent. इस तरीके से हम इस वाक्य को बनाएँगे, ठीक है। I hope कि आपको अच्छे समझ में आ गया होगा। अब जनरली क्या होता है कि ऐसे जो वर्ड्स हैं उनका यूज़ किया जाता है। देखिए अब एक्सप्लेन एक्सक्लेमेशंस विद विशेस, ये hurrah, alas, oh, heavens, bravo, ये सेंटेंसेस इस प्रकार के जो वर्ड्स हैं इनको बोलते हैं एक्सक्लेमेटरी वर्ड्स, और इस प्रकार के जो सेंटेंसेस होते हैं उनको बोलते हैं एक्सक्लेमेटरी सेंटेंसेस। तो ये सरप्राइज को शो करते हैं, जॉय को, ठीक है, कभी ये डिजेक्शन को शो करते हैं यानी कि डिसअपॉइंटमेंट को। तो इस तरीके से हम वाक्य को हम चेंज करते हैं according to the expression of reported speech. Now just look at this sentence, direct sentence है ये। रोहन सेड, रोहन ने कहा, hurrah we have won the match. तो हुर्रा शोज जॉय, हैप्पीनेस। तो Rohan exclaimed with joy that, we किसमें चेंज होगा, ये according to the first person है वी, अकॉर्डिंग टू रोहन, लेकिन आपको पता ये वी है, प्लूरल है, तो अकॉर्डिंगली हमने यहाँ पर वी दे में चेंज हो जाएगा। That they had won the match, क्योंकि मैच एक आदमी से जीता नहीं जाएगा, तो वी किसको शो कर रहा है, एक टीम को शो कर रहा है, तो accordingly we have use the pronoun for that. Reema said alas Kareena's mother is suffering from cancer. तो रीमा एक्सक्लेम्ड विद सोरो। अलास किसको शो करता है, ये डिसअपॉइंटमेंट को या डिजेक्शन को, दुख को आ, शो करता है, तो यहाँ पर सोरो लगा दिया हमने। Reema exclaimed with sorrow that Karima's mother was suffering from cancer. The captain said to Kapil, bravo, you scored 89 runs. The captain exclaimed with praise. तो प्रेज का मतलब होता है बड़ाई, ठीक है। तो ब्रावो होता है किसी का मतलब हौसला, शाबाश, इस तरीके से हम यूज़ करते हैं शाबाशी के लिए। तो the captain exclaimed with praise, ठीक है, या यहाँ पर जो है एक वर्ड और भी यूज़ कर सकते हैं हम, ब्रावो स्कोर्ड 89, तो यहाँ पर captain, the captain praised Kapil saying that he had scored 89 runs, इस तरीके से बना सकते हैं। या देखिए the captain exclaimed with praise that he had scored 89 runs. Okay, तो इस तरीके से हम इन वाक्यों को चेंज करेंगे। अब कुछ दूसरे टाइप से सेंटेंसेस के DIRECT SPEECH है। My mother said may God bless you, my mother prayed to God for my wellbeing, ये भी सही है। या ऐसे भी कह सकते हैं कि my mother prayed to God that, uh, my, my mother wished that God might bless me, that God might bless me हो सकता है।
She said may God save the country. She prayed to God to save the country. They said to the king long live. They blessed the king for his long life. Accordingly, according to the uh, meaning or expression of the reported speech, we change it. देखिए कुछ वाक्य और हैं। DIRECT SPEECH है Mohan said what a pity. तो Mohan exclaimed that it was a great pity. I said how stupid he is. I exclaimed that it was a very stupid of him. What a terrible sight it is, said the traveler. तो the traveler exclaimed that it was a very terrible sight. तो जहाँ पर ये what आ जाए, how आ जाए, तो वहाँ पर very को very word use करेंगे इनके लिए। जैसे what a terrible sight it is, said the traveler ने कहा कि ये देखो कितनी डरावनी है, कितनी, कितनी जो वर्ड है इसके लिए what a terrible sight it is, तो हमने यहाँ पर एक्सप्रेशन के हिसाब से वेरी का यूज़ किया है। तो the traveller exclaimed that it was a very terrible sight. All the sentences in inverted commas are exclamatory sentences. Use exclaimed in a place of said in a reported reporting verb in the indirect speech, or indirect sentences we use exclamatory sentences as statements. तो ये exclamatory sentences के बारे में था। I hope कि आपको अच्छे समझ में आ गया होगा। If you still have any doubts, you can send your queries or doubts through WhatsApp and you will be given the resolution accordingly. Okay, thank you so much for watching my videos. Have a nice day.